Welcome to my channel. आज हम लोग बनाने वाले हैं बिरयानी, वो भी साउथ स्टाइल। ये बिरयानी मैंने चार लोगों के लिए बनाई है। ये बनाने में बहुत ही आसान और स्वादिष्ट रेसिपी है। आप देख सकते हैं ये बिरयानी बिल्कुल खुली खुली बनी है और ये बनाना काफ़ी आसान है। इसके लिए हमें बसी, छोटी इलायची, स्टार और दालचीनी चाहिए, जिसे हम लोग मिक्सी में डालकर पीस लेंगे। इसमें चार पांच कली काजू का भी डालेंगे। इसे पाउडर बनने तक पीसना। इसके बाद हमें कुछ इंग्रेडिएंट चाहिए, प्याज, लहसुन, अदरक और मिर्च, इसे भी पीस लेंगे। साथ ही साथ हमें कुछ सब्जियां चाहिए। सब्जियों में हम लोग सब्जियां में हम लोग गाजर, बीन्स और गोभी लिए हैं। कढ़ाई में तेल डालकर कुछ ड्रॉप घी डालकर और उसे अच्छी तरह से गर्म करेंगे। गर्म होने के बाद उसमें प्याज, अदरक, मिर्च का पेस्ट डाल के उसे अच्छी तरह से पाँच मिनट के लिए भूंजेंगे। जब यह गोल्डन कलर की हो जाएगी, उसके बाद इसमें हम इसके बाद इसमें हम लोग मसाले डाल देंगे जो हमने रेडी किए थे। इसे अन, इसे वापस से पाँच मिनट के लिए भूंजेंगे। जब मसाले अच्छी तरह से भूंजा जाए, उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले जले नहीं। उसके बाद इसमें जो भी हमने सब्जियां काट कर रखी थी, बीन्स, गाजर, गोभी, उसे हम लोग अच्छी तरह से डालकर साथ में पुदीना और धनिया पत्ता डालकर उसे मिलाएंगे। मिलाने के बाद कुछ अनदर मसाले जैसे जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाले डालेंगे, लाल मिर्च, हल्दी और नमक। मसाले को अच्छी तरह से भूंजेंगे। भूंज कर पाँच से दस मिनट के लिए हम लोग इसे पकाएंगे। पकाते समय मसाले जले नहीं, इसके लिए इसमें हम लोग पानी भी डाल रहे हैं। इसमें हमने मटर की हरे दाने भी डाले हैं। डालने के बाद इसे वापस से पाँच मिनट के लिए भूंजेंगे। मसाले को तब तक भूंजेंगे जब तक मसाले की तेल वापस ऊपर ना आ जाए। भूंजते समय वापस से हम लोग पानी भी डाल रहे हैं ताकि मसाले जले नहीं। मसाले को हम लोग बार-बार थोड़ी पानी देकर और भूंजते जाएंगे। मसाले को टोटल हम लोग 10 से 15 मिनट तक ढक कर भूंजेंगे, जब तक ये मसाले अच्छी तरह से तेल ना छोड़ दे। वापस से हमने नमक डाला, नमक स्वाद अनुसार होगा। नमक डालकर हमने अच्छी तरह से मसाले को भूंजे हैं। इसमें नींबू के जूस एक बड़ा स्पून भी डाले हैं।
हम देख सकते हैं मसाले अच्छी तरह से भुंजा गई है और इसका तेल भी ऊपर आ गया है। अब इसमें हम लोग दही डालेंगे। दही हमने तीन बड़ी चम्मच ली है। दही डालने के बाद वापस से हम लोग इसे सही से मिलाएंगे। इसे हम लोग दो से पाँच मिनट के लिए वापस से मिलाएंगे। हम देख सकते हैं ये मसाले काफ़ी अच्छी तरह से भुंजा गई है। कुल ये मसाले को हमने पंद्रह मिनट के लिए भूंजे हैं। भूंजने के बाद इसमें हमने पानी ऐड किया है। पानी जितना आप चावल ले रहे हैं उससे दुगना पानी होना चाहिए। पानी अच्छी तरह से पानी में जब उबाल आ जाएगी, मसाले अच्छी तरह से उसमें फ्लेवर आ जाएंगे, उसके बाद उसमें हम चावल डाल रहे हैं। चावल डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिलाकर पकाना है। बीच-बीच में हमें ये चावल को चलाना भी है ताकि ये चावल जले और सटे नहीं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है, आप ये चैनल को सब्सक्राइब करें और आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। इसके लिए हमने जीरा राइस का यूज़ किया है जो काफ़ी जल्दी पक जाते हैं। वापस से इसमें हमने आधा चम्मच नींबू का जूस और आधा चम्मच घी ऐड किया है। इसे अच्छी तरह से पकाना है। पाँच मिनट पक जाने के बाद इसे हम लोग ढक देंगे। वापस से इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। अब हम देख सकते हैं चावल ये अच्छी तरह पक गया है। चावल पकने के बाद हम लोग गैस को बंद कर देंगे। इसमें केले के पत्ते डालेंगे। केले के पत्ते डालने के बाद केले के पत्ते से अच्छी तरह से चावल को कवर कर देंगे। सीटी को निकाल कर गैस को बंद कर देंगे। इसे हमें 20 मिनट के लिए रखना है। 20 मिनट के बाद हम देख सकते हैं हमारी बिरयानी बनकर रेडी हो गई है। ये बिरयानी काफ़ी खुली-खुली बनी है, जो कि हमने चार लोगों के लिए बनाया है। अब ये बिरयानी को हम लोग प्लेट में सर्व करेंगे। हमारी बिरयानी रेडी है। Thank you for.